एसलाव अलुक्म फ्रेंस सार्च मोझे देख रहा है और बीट की डरीवेशन का और बीट विल्यासिटी यह कैसे हम लोग डरीवेशन इसके डराइप और इसके फॉर्मुला डराइप कर सकते और इसकी वैल्यू मानूम कर सकते हैं तो हमने मास अफर्थ की डेरिवेशन पिछली वीडियोस में देखे थी अगर आप ने नहीं देखी तो उसको वापस देख लें था कि आपको मास अफर्थ क्लियर हो जाए हमने पढ़ा कि हमने एक और चीस पढ़िए के सेंटीपीटर फोर्च होता है वह मूव कर रहा है तो वहाँ पर जो फोर्स होती है वह सेंटीपीटर फोर्स के फॉर्मला यहाँ सेंटीपीटर फोर्स कॉल फोर्स को फॉर्ल पर यहाँ पर यहाँ सेंटीपीटर फोर्स की खीने पर 122 इपर व्युक्राटर फोर्स पर इसेंटीपार फोर्स च Each वह बचलाया फंब लोग G calculate कर रहे हैं तो G में M G equal to G M E M upon R square हो गया अब यहां पर भी एक R से 1R cancel हो गया और 1R से 1R cancel हो गया 1R से 1R cancel हो गया 1M से 1M cancel हो गया और G R equal to 1R उठके यहां पर चले गया तो यह G R equal to G M E upon R हो गया यह वाली यह और यह दोनों सेम हो गए अब हम करेंगे क्या दोनों को compare करवा रहे हैं मैंने पिछली वीडियों से मताया है compare करवाते हुए यह सेम चीज़ होती है वह cancel out हो जाती है और यह एक दूसरे के equal हो जाता है तो यह V square equal to G R होगया और V equal to under root G R होगया रूट G R कैसे हुआ स्क्वारिंग अन बोस साइट हो इसका रूट अन बोस साइट हुआ रूट स्क्वार से रूट कैंसल हो यहां पर रूट बज गया क्योंकि स्क्वार नहीं था अब आगे चलते है R equal to small r equal to r e होता है radius of earth तो हमने इसकी जागा रूट कर दिया जी की वैल्यू भी constant होती है और इसका solution निकाल दिया कि G R E की value multiply होके क्या है कि इसका root ले लिया तो यह हमाँ पास 7920 किलो मीटर पर सेकेंड आगे तो मतलब velocity हमाँ पास orbital velocity 7920 किलो मीटर पर सेकेंड है कर दो कर दो को हमाँ पहले जीक, इसका एंड है